हेलो बच्चों, कैसे हो? मैं आपका अपना रिजल्ट किंग satyam sir. आज हम लोग ट्वेल्थ क्लास के कुछ बहुत बेहतरीन कंसेप्ट को पढ़ने जा रहे हैं, जिस पर ट्वेल्थ क्लास के क्वेश्चंस हमेशा बनते हैं। वो सीबीएसई बोर्ड के हों या बिहार बोर्ड के हों या इंग्लिश मीडियम हो या हिंदी मीडियम हो, वो किसी भी बोर्ड और किसी भी मीडियम के स्टूडेंट के लिए आज जो कुछ टॉपिक है उससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मस्ट ही मस्ट आपका उस रेंज में रहता है। तो जैसे कुछ टॉपिक है, जैसे पहला एक टॉपिक आपका आता है हाइब्रिडाइजेशन। ये आपका बेसिकली इलेवेंथ क्लास का टॉपिक होता है, जिसको हिंदी में हम लोग संकरण कहते हैं। अब इस टॉपिक की खास बात क्या है कि एक हम लोगों को बहुत पॉपुलर क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे एच एन ओ थ्री में नाइट्रोजन का संकरण क्या होगा या इसका हम लोगों को स्ट्रक्चर पूछा जाता है क्या होगा, तो इसको हम लोग कैसे निकालते हैं वो देखेंगे। इसी प्रकार से बहुत सारा क्वेश्चन आता है, जैसे एच थ्री पी ओ फोर है, अब इसमें एच थ्री पी ओ फोर का स्ट्रक्चर क्या होगा या इसमें फास्फोरस का आप लोगों का हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा। तो अब ये चीज कैसे होता है हम लोग उसको देखेंगे। <clears throat> या कभी-कभी पूरे के पूरे एच एन ओ थ्री का भी हाइब्रिडाइजेशन पूछा जाता है। तो क्वेश्चन को अपने हिसाब से पूछा जाता है, लेकिन जो उसका पैटर्न है, जो ट्रिक मैं बताऊंगा, एक बहुत अनोखा ट्रिक है। इसको वैसे बनाने का जो प्रोसेस है, अगर हम अगर इसमें बेसिक प्रोसेस पर आते हैं तो वो काफी लंबा चला जाता है, लेकिन ऑब्जेक्टिव में हम लोग विद इन सेकेंड में बनाने का सॉल्व करेंगे, कोशिश करेंगे कैसे होता है। एक इसी तरह से क्वेश्चन आता है, how many sigma pi bond in a compound. Sigma और पाई बॉन्ड कितना है उसको हम लोग कैलकुलेट करना सीखेंगे कि सिग्मा एंड पाई बॉन्ड ये कितना होता है, इसको हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं। अब सिग्मा और पाई बॉन्ड के लिए मैं बता दूं, जब कोवेलेंट बॉन्ड बनता है तब सिग्मा एंड पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, जहां पर अगर हेड टू हेड अगर कहीं ओवरलैपिंग हो रहा है तो ये सिग्मा बॉन्ड होता है, और वहीं पे कहीं अगर लेटरल ओवरलैपिंग है तो ये पाई बॉन्ड कहलाता है, ठीक है। या किसी भी पी ऑर्बिटल के एस ऑर्बिटल का अगर ओवरलैप है ये ऑलवेज भी सिग्मा होगा। तो इसी प्रकार से हम लोग देखते हैं कि सिग्मा और पाई बॉन्ड हम लोग बिना स्ट्रक्चर बनाए हुए, बिना ओवरलैपिंग थ्योरी का यूज किए हुए कैसे sigma and pi bond calculate करते हैं। इसी के साथ एक आपका एक और भी टॉपिक ऐड होता है इसमें। एक तीसरा टॉपिक बहुत अच्छा टॉपिक है, इजी टॉपिक है, ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है। जैसे एच एन ओ थ्री में नाइट्रोजन का ऑक्सीडेशन क्या होगा, इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालना होता है, जैसे सबको पता है प्लस फाइव होगा, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे। इसी में कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं, जैसे एच टू एस ओ फाइव में सल्फर का क्या होगा, अगर आप यहाँ निकालेंगे तो रूल के हिसाब से गलत हो जाएगा, इसका भी प्लस सिक्स होता है, लेकिन कैसे ये हम लोग सीखेंगे। इसी ऑक्सीडेशन नंबर में एक जनरल कंपाउंड का होता है, इसको हम लोग कह सकते हैं। एक होता है स्पेशल कंपाउंड, जैसे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का, जैसे K three F E C N का होल सिक्स। अब इसमें एफ ई का ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा, तो ये, ये एक जनरल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो ट्वेल्थ क्लास में पूछा ही जाता है किसी न किसी फॉर्म में। ये तो बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, ये सबने देखा होगा क्वेश्चन बैंक में। एक इसी तरह से एक टॉपिक है।
कि अगर हम लोग sigma and pi bond calculate करते हैं तो इनऑर्गेनिक में और ऑर्गेनिक में या संकरण का ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक में अलग अलग रूप में यूज है, तो उसको हम लोग अलग अलग सेक्शन में देखेंगे। ऑर्गेनिक का ऑर्गेनिक में देख लेंगे, इनऑर्गेनिक का इनऑर्गेनिक में देख लेंगे। ठीक, ये बेसिकली तीन क्वेश्चन। एक बहुत ही पॉपुलर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है मोल से रिलेटेड। ये सारे टॉपिक आपके इलेवेंथ क्लास के हैं। इलेवेंथ क्लास का 40% क्वेश्चन का वेटेज ट्वेल्थ में है, जो कि ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में पूछा जाता है। और ये हम लोग मोल पढ़ेंगे, वहां पे क्या होता है, जैसे एन बराबर डब्ल्यू बाय एम, इसमें एक छोटा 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 छोटे छोटे क्वेश्चंस आते हैं, इसको हम लोग वहां सॉल्व करेंगे। ठीक, तो आज के दिन का जो सबसे पहला हम लोग टॉपिक लेके चल रहे हैं वो हम लोगों का जो सबसे पहला टॉपिक है हाइब्रिडाइजेशन। तो हाइब्रिडाइजेशन को हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे उसके बारे में सीखते हैं। तो ये है आपका हाइब्रिडाइजेशन का एक नॉर्मल ट्रिक है, ये ये बहुत ही स्पेशल ट्रिक है जिसमें आप लोग विद इन सेकेंड में आप लोग हाइब्रिडाइजेशन निकाल सकते हैं, अगर आपका हाथ अगर उस पर बैठ गया तो। इसमें किसी भी रेडिकल या किसी भी आयंस या किसी भी ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक कंपाउंड का आसानी से निकाला जा सकता है। ऑर्गेनिक कंपाउंड का हाइब्रिडाइजेशन भी हम बताएंगे कैसे निकालते हैं, पहले एक बार इनऑर्गेनिक का देख ले। तो इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, संयोजी इलेक्ट्रॉन को कैलकुलेट करना है। तो बहुत सारे बच्चों का डाउट होता है कि संयोजी इलेक्ट्रॉन है क्या। तो संयोजी इलेक्ट्रॉन हम बोलते हैं आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जो भी इलेक्ट्रॉन होते हैं उसको कहा जाता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन या संयोजी इलेक्ट्रॉन। ठीक, अब हम उसको याद रखना है तो मैं एक जगह एक चार्ट बना दे रहा हूं जिसमें लगभग सारे आ जाएंगे और हम लोग उसका यूज करके सॉल्व करेंगे। फिर आगे जैसा ऐसा आएगा हम लोग उसको ऐड करते जाएंगे। जैसे अगर हम बात करते हैं सोडियम, पोटेशियम, सीजियम, लिथियम, इन सब के जो संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं वो एक है। अगर हम बात करते हैं ऑक्सीजन, सल्फर, इसके सिक्स होते हैं, phosphorus five, aluminium three, nitrogen, nitrogen phosphorus के फाइव ही होते हैं दोनों का। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हो गए मुख्य वाले। उसके बाद अगर आप लिखना चाहते हैं तो जैसे कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक का भी, जिंक नहीं, जिंक को छोड़ देते हैं अभी, इनके दो होते हैं। तो इन सबों का यूज करेंगे हम लोग इसके हाइब्रिडाइजेशन को निकालने में। तो कैसे यूज होगा हम लोग देखेंगे। एक बार अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लें, क्योंकि फिर हम लोग इस पे आगे बढ़ जाएंगे। ठीक, तो सबसे हम लोग पहला स्टेप क्या करेंगे कि किसी भी जो भी कंपाउंड दिया है उसके संयोजी इलेक्ट्रॉन को कैलकुलेट करेंगे। अगर उस कंपाउंड में जैसे NO3 minus है, अगर माइनस होता है तो हम लोग उसमें इलेक्ट्रॉन को ऐड कर देंगे, और अगर NH4 plus जैसा कंपाउंड है तो जितना प्लस होगा हम लोग उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन में उतना माइनस कर देंगे। ठीक है, अगर आपका नॉर्मल कंपाउंड है तो हम लोग इसमें नॉर्मल तरीके से प्रत्येक एलिमेंट का वैलेंस इलेक्ट्रॉन निकाल के उसको सम कर देंगे। हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, जो भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन आएगा उसको हम लोग इस रेंज में देखेंगे कि वो क्या रेंज है, दो से ज्यादा या बराबर या आठ से कम या बराबर होगा तो दो से भाग देंगे। उसी प्रकार से अगर आठ से ज्यादा होगा, बत्तीस से छोटा या बराबर होगा तो आठ से भाग देंगे। अब भागफल अगर आपके रिमाइंडर के रूप में आ गया, भागफल आपका Q1 आ गया और बाद में शेष बच गया रिमाइंडर, तो ये जो रिमाइंडर है इस रिमाइंडर को हम लोग फिर से इस रेंज में देखेंगे। अगर जो भी रेंज होगा उसे फिर से डिवाइड करेंगे, जो भी डिवीजन करके आएगा, जो भी हमारा क्वोशेंट आएगा, जो भागफल आएगा, उन दोनों भागफल को जोड़ देंगे। अगर ये यहाँ क्रॉस हो जाता है, कोई रिमाइंडर नहीं है तो कोई बात नहीं, वही उसका क्या हो जाएगा, संकरित ऑर्बिटल, हाइब्रिड ऑर्बिटल हो जाता है। अब ये जो हाइब्रिड ऑर्बिटल आया उसका ये हम लोगों का एक चार्ट है जहां पे अगर दो आया तो sp, तीन आया तो sp2, चार आया तो sp3। अब sp3 इसलिए है क्योंकि p ऑर्बिटल में सॉरी p सबसेल में तीन ही ऑर्बिटल होते हैं, इसलिए इसका तीन जैसे ही पूरा होगा हम लोग नेक्स्ट ऑर्बिटल पे आ जाएंगे d पे, और ये फाइव तक जाता है। मेरे पास स्ट्रक्चर के हिसाब से I F seven maximum structure gain करने वाला है, ठीक है, उसका पेंटागोनल स्ट्रक्चर होता है। उस पेंटागोनल स्ट्रक्चर में आपका I F सेवन यानी कि सात ऑर्बिटल, सात हाइब्रिड ऑर्बिटल तक का आप उसमें कैलकुलेशन कर सकते हैं, ठीक। तो सिक्स आपका हो गया यानी कि अष्टफलकीय ऑक्टा ऑक्टाहेड्रल, पांच हो गया एसपी थ्री डी त्रिकोणीय पिरामिडीय, ये सब आप डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं। लेकिन एक बात मैं आपको बता देता हूं, चलिए पहले नेक्स्ट आते हैं, एक क्वेश्चन करते हैं, उस क्वेश्चन के साथ एक आंसर करेंगे, बहुत इंटरेस्टिंग आंसर क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन है हम लोगों का अमोनिया, ठीक है, अमोनिया का संकरण निकालना है, कैसे कैसे निकालेंगे? तो मेरा सबसे पहला स्टेप है वैलेंस इलेक्ट्रॉन को कैलकुलेट करना। तो हम लोग जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो कैलकुलेट करेंगे। वैलेंस इलेक्ट्रॉन को कैलकुलेट करने का आपको पहले ही बता चुके हैं, नाइट्रोजन का पांच होता है प्लस हाइड्रोजन का एक होता है, एक तीन हाइड्रोजन है तो तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आपका हो जाएगा आठ। टोटल मेरे पास आ गया आठ इलेक्ट्रॉन। आठ इलेक्ट्रॉन का हम रेंज में देखेंगे, आप देखिए तो वो फर्स्ट वाले रेंज में आ जाएगा जिसमें दो से भाग दिया जाता है, तो हम लोग दो से भाग देंगे, ये चार बार में कट जाएगा। अब जो ये मेरा चार आया, ये मेरा HO हो गया यानी हाइब्रिड ऑर्बिटल हो गया, और जो HO चार होता है तो इसका संकरण sp3 हो गया। एकदम विद इन सेकेंड में आपने आंसर दे दिया, जबकि अगर हम इसका रूल से बनाएंगे तो ये काफी लेंदी प्रोसेस में जाता है। हमको नाइट्रोजन का पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना होगा, फिर उसमें जो वैकेंट ऑर्बिटल है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वाला, उसके साथ इसको ओवरलैप कराना होगा तीन हाइड्रोजन के ऑर्बिटल को, तब जाके पता चलता है कि क्या है। यहाँ जो sp3 हुआ, तो एक चीज बच्चों हमेशा माइंड ध्यान रखना, अगर हमने इसका संकरण।
के अनुसार से स्ट्रक्चर अगर चतुष्फलकीय कह दिया तो ये गलत हो जाता है। बस यहीं पे ध्यान रखना है। अब बोलोगे सर ऐसा क्या है जो हम आपके अनुसार से आपने कहा कि जिसका sp3 होगा उसका चतुष्फलकीय होगा, लेकिन मैंने एक बात और कहा कि ध्यान रखना, अगर हमको जो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जो संकरण के अनुसार से जो आकार पता चलता है, ये सिर्फ उसके लिए है जिनमें लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं होता, इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। या बहुत अच्छे राइटर का बुक पढ़ोगे तो वहां जाकर के ये लाइन मेंशन किया हुआ है, नहीं तो आप बहुत सारे बुक में ये चीज लिखा भी नहीं है और वो लोग स्ट्रक्चर बताते भी नहीं है, क्लियर भी नहीं है। तो ये बात ध्यान रखिए, सबसे बड़ा कंसेप्ट है कि संकरण के अनुसार से हम आकार उसी का बता सकते हैं जिनमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति नहीं होती है। अगर होती है तो इसका स्ट्रक्चर ये नहीं होगा। तब आप बोलोगे सर हमको उसका आकार कैसे पता चलेगा, तब जो आकार हमको पता चलेगा वो एक अलग थ्योरी है, VSEPR। इस थ्योरी के अनुसार से केमिकल बॉन्डिंग का 11th का केमिकल बॉन्डिंग का VSEPR एक टॉपिक है, उसके अनुसार से हमको पता चलेगा valence shell electron pair repulsion theory. ये सब केमिकल बॉन्डिंग के बहुत डीप थ्योरी में से है और ज्यादातर बच्चे इसको स्किप करते हैं। तो इनको अगर आपने नहीं पढ़ा तो आप सही सही स्ट्रक्चर आगे अगर आप जनरल कंपटीशन या नीट या जेई का प्रिपरेशन कर रहे हैं मेडिकल पैरामेडिकल का, तो वहां पे दिक्कत आ सकती है। ये VCPR थ्योरी के अनुसार स्ट्रक्चर कैसे निकालते हैं वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक। तो यहाँ पे जो VSC, अब अमोनिया का मैं स्ट्रक्चर बता देता हूँ। ये है अमोनिया, अमोनिया का ये स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, ये रफ स्ट्रक्चर है। इसके पास एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन बच जाता है, इसलिए जो इसका आकार है ये 100, देखो चतुष्फलकीय जो भी है उसका जो एंगल होता है वो 109 डिग्री 28 मिनट होता है, ठीक। एक ट्वेल्थ क्लास का बहुत VVI क्वेश्चन है कि अमोनिया का बॉन्ड एंगल आबंध कोण 109 डिग्री 28 मिनट से कम क्यों होता है? होना चाहिए था 109 डिग्री 28 मिनट, लेकिन उससे कम क्यों होता है? उसका एक ही रीजन है कि इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति होती है, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति होती है, लोन पेयर की उपस्थिति होती है, इस कारण से इसका आकार 109 डिग्री 28 मिनट से कम होता है, ठीक है। तो हम लोग कुछ एक नॉर्मल प्रैक्टिस करते हैं एक दो क्वेश्चन का, ये आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं, ठीक। तो एक क्वेश्चन एक दो करते हैं जिसे मैं दे रहा हूं, H2SO4 का निकालिए, NO3 माइनस का बताइए, NH4 plus का बताइए, SO4 2 minus का बताइए। तो मैं बस चुटकियों में आप लोग बना दोगे। पहले वैलेंस इलेक्ट्रॉन कैलकुलेट करते हैं, plus one multiply two plus six plus two multi sorry six multiply four, ये आप सॉल्व करोगे तो ये थर्टी टू आएगा। तो मेरे पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गया थर्टी टू, थर्टी टू का रेंज देखेंगे, रेंज आपका सेकंड रेंज में आएगा, फोर से डिवाइड होगा, थर्टी टू कट जाएगा, फोर है यानी एस पी थ्री, एकदम क्विक एकदम। नाइट्रोजन का पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन कैलकुलेट करते हैं, ऑक्सीजन का सिक्स मल्टीप्लाई थ्री, यहाँ माइनस है तो हम लोग एक इसमें प्लस ऐड कर देंगे। अब ये हो गया आपका पांच प्लस अठारह प्लस एक, सॉल्व करेंगे तो ट्वेंटी फोर। रेंज में देखेंगे आठ के रेंज में आएगा, तीन से कट जाएगा, थ्री है तो एस पी टू। तो हम चुटकियों में बन जाएगा बच्चों, कोई टेंशन नहीं लेना है एकदम। ये मैंने आपको एक रामबाण चीज बताई है। नाइट्रोजन का फिर यहाँ देखते हैं, जस्ट सॉल्व इट। आप रिजल्ट किंग के साथ जुड़े हुए हैं इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है आपको। मैं यहाँ पे चार पांच दिन पहले ऐसे ऐसे टॉपिक बताऊंगा जिससे ऑब्जेक्टिव एकदम डायरेक्टली एग्जाम में आ रहा है। अगर आपको नहीं विश्वास है तो आप क्वेश्चन बैंक को खोलें, वहां देखें इससे क्वेश्चन आ रहा है नहीं। बहुत सारे बच्चे ये रट लेते हैं, लेकिन कितने ऑब्जेक्टिव को रट पाओगे, कितने इस कंपाउंड को रट पाओगे कि जिससे आप हाइब्रिडाइजेशन सही सही बता सको। क्योंकि कल लोग क्या कंपटीशन एग्जाम दोगे, क्योंकि ट्वेल्थ के बाद आपको अगर रुक जाना है तो आपका यही जिंदगी है, तो फिर स्वीकार कीजिए। अगर आगे बढ़ना है तो कुछ ऐसे चीजों को सीखना होगा जो बाकी लोगों से आपको भिन्न बनाता है, डिफरेंट बनाता है, यूनिक बनाता है। तो नाइट्रोजन का यहाँ पांच प्लस हाइड्रोजन का एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन मल्टीप्लाई चार माइनस वन। अब ये ये भी बता दे रहा हूँ, ये मैं ला कहाँ से रहा हूँ, ये मैं कहीं से नहीं ला रहा हूँ, यहाँ ये चार्ट लिखा हुआ है। आप अपने पीरियोडिक टेबल को देखें, पीरियोडिक टेबल को देखने के बाद भी आपको पता चल जाएगा कि ये कहाँ पर है। ठीक है, सारे वैलेंस इलेक्ट्रॉन का चार्ट मैंने पहले ही लिख दिया है। अगर आपका फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन अगर आता है तो ये टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसमें सात होते हैं। ठीक है, सॉल्व कर लिए होंगे। कितना आ गया, आठ। अब आठ को हम लोग भाग दे देंगे दो से, चार बार में कट गया, ये आ गया तुम्हारा एस पी थ्री। अभी हम लोग ज्योमेट्री पर बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम लोग बात कर रहे हैं ओनली हाइब्रिडाइजेशन पे, क्योंकि ज्योमेट्री निकालने के लिए हमको उसका लोन पेयर निकालना होगा। हम लोग अगर अनटेकरे पंचे डेढ़ सौ वाला जो सवाल है अगर वैसा आपने किया तो मोस्ट प्रोबेबली चांस है कहीं ना कहीं मात खा जाएंगे। तो एग्जैक्टली अगर आंसर चाहिए तो six plus six multiply four plus two, ये आपका हो जाएगा six plus twenty four plus two thirty two, thirty two को डिवाइड कर दीजिए आठ से, चार बार में एस पी थ्री। ठीक है, ये आपके बीपीएससी एग्जाम तक के लेवल का क्वेश्चन मैंने बता रहा हूं मैं, आप कहीं से भी इसको सॉल्व कर लें, सही सही आएगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि दो क्वेश्चन जिसमें आ जाता है उसको कैसे सॉल्व करते हैं। उसका एक एग्जांपल है आपका PCl PCl3 में भी याद तो नहीं है, ट्राई करते हैं। पांच प्लस वैलेंस इलेक्ट्रॉन कैलकुलेट कर रहे हैं, पांच प्लस क्लोरीन हो गया, सात मल्टीप्लाई तीन equal to thirty six, sorry twenty six. अब ट्वेंटी सिक्स आ रहा है नीचे वाले रेंज में, आठ से डिवाइड करते हैं ट्वेंटी फोर, यस इसमें आपका रिमाइंडर बच गया दो। अब क्या करना है, ये जो रिमाइंडर बचा तो इस रिमाइंडर को हमको दोबारा उसी रेंज में देखना है, तो पहले वाले लाइन पे आ जाएगा। तो दो से इसको डिवाइड करेंगे, एक बार में दो से कट गया, ये आपका आ गया एक और यहाँ आ गया तीन, इन दोनों को जोड़ देना है, जोड़ के हो गया थ्री प्लस वन फोर, और फोर आपको पता है किसका होता है, एस पी थ्री का। ठीक है, तो ये इस तरीके से आज हमने सीखा कि हम लोग बहुत ही कम समय में कैसे हम लोगों ने हाइब्रिडाइजेशन को निकालकर तार तार कर दिया, निकाल कर सीख लिया। अब आप कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन निकाले जो हाइब्रिडाइजेशन का है, 99.999% इस ट्रिक पर बैठता है, क्योंकि मैंने खुद दो तीन सौ क्वेश्चन प्रैक्टिस हम लोग करते हैं तब एक ट्रिक आके बाहर आता है। Thank you so much. अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं ऑब्जेक्टिव का एक टॉपिक।